जय हिंद pensioner बंधु, कैसे हैं? सभी sparsh pensioner के लिए तमाम समस्याओं के बाद अब एक नायाब तोहफा आपको मिलने जा रहा, जो कि लागू होगा फर्स्ट जनवरी 2023 से। यह एक प्रमाणिक समाचार है, लेटेस्ट अपडेट है आपके लिए, जो कि 21 सितंबर 2023 को यह अथॉरिटी लागू किया गया है। यह संबंधित है sparsh pensioner के लिए और कैंटीन कार्ड से संबंधित, यानी कि जो sparsh pensioner हैं उनका कैंटीन कार्ड, ईसीएचएस कार्ड, आप आज देख ही पा रहे होंगे कि किस तरह से डिजिटल इंडिया के मुहिम में हर कुछ इंटरलिंकिंग हो रहा है। पहले आधार कार्ड बना, आधार कार्ड को लिंक कर दिया गया पैन कार्ड से, जो कि मैंडेटरी हो गया, और अब आधार कार्ड को लिंक किया जा रहा है वोटर आईडी से। अब जैसे ही pensioner आप बन गए, विशेषकर sparsh में माइग्रेशन आपका हो गया, तो निश्चित ही है कि आधार कार्ड से आपका sparsh pension भी माइग्रेट हो चुका है और इंटरलिंक्ड हो चुका है। अब अगली मुहिम है जो कि आपके सीएसडी कार्ड को, ईसीएचएस कार्ड को भी लिंक किया जाएगा, जो कि ऑलरेडी आप वहां आधार कार्ड सबमिटेड है ही, वहां लिंकिंग है ही, सिर्फ आपस में जोड़ने की बात हो रही है। तो यह एक प्रमाणिक समाचार जो कि आपको मैं बताने जा रहा हूं, जिससे आपको लाभ होने जा रहा है। sparsh pensioner के जो माइग्रेंट हैं, ऐसी कयास लगाई जा रही है कि फर्स्ट जनवरी 2023 तक सारी माइग्रेशन प्रोसेस सक्सेसफुली कंप्लीट की जाएगी। मुझे मालूम है कि सारे pensioner, sports pensioner, defence pensioner किस तरह से व्यग्र हैं, अलग-अलग तरह की समस्याएं आ रही हैं। अधिकतम समस्याओं का जड़ तो अचानक माइग्रेशन है, जो कि सजू सजगता नहीं किए, जागरूक नहीं किए, उसके सफिशिएंट पब्लिसिटी नहीं किए, कोई सेमिनार नहीं हुआ, कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं हुआ। और pensioner बंधु जो कि माने जा रहे हैं कि सीनियर सिटीजन हैं या सुपर सीनियर सिटीजन भी हैं, उनसे यह उम्मीद नहीं की जा सकती कि वो डिजिटली इतना लिटरेट हो, स्मार्टफोन में स्मार्ट हो, तो अभी उनके लिए समय लगेगा, तो अभी परेशानी हो रहा है। लेकिन जो युवा हैं उनके लिए तो यह अवश्य ही आसान होगा। आसान तो बिल्कुल नहीं, थोड़ा सा मुश्किल होगा सीखना, क्योंकि अभी तक हम स्मार्टफोन का सिर्फ यूज करते रहे सीमित के लिए। अब थोड़ा सा उसका सीमा लांघना है, अपने आप को भी माइग्रेट कराना है। तो आज मैं जिस नायाब तोहफा की बात करने जा रहा हूं उसका अथॉरिटी इशू किया गया है, जो सीएसडी का एपेक्स बॉडी होते हैं, integrated headquarter of ministry of defence army के। यह है क्वार्टर मास्टर जनरल ब्रांच से इशू किया गया है।
Deputy director general canteen services की ओर से, जो कि लोकेटेड है wing three west block three second floor R K Puram new Delhi six से जारी किया गया, जिसके लेटर नंबर हैं ये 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 कैंटीन स्मार्ट कार्ड से रिलेटेड, और इसे अधिकृत किया है ब्रिगेडियर साहब ने, एपीएस चहल साहब, जो कि ओएमजी के बिहाफ साइन किए हैं। यह क्या है मुद्दा? तो अब अगर आपका स्पर्श में माइग्रेट हो चुका है तो अब लाभ आपको मिलेगा। हम अक्सर देखते थे कि कैंटीन कार्ड के द्वारा हम जब कैंटीन में शॉपिंग करते थे तो थोड़ा सा तो आत्मग्लानि होती थी, हमें थोड़ा सा भेदभाव और आत्मसम्मान को चोट पहुंचता था कहीं न कहीं, जिसको कि सुधारने के दिशा में यह एक मुहिम आप ले सकते हैं। यानी कि फौजी बंदियों को आत्मसम्मानित अब किया जाएगा उस दिशा में जो मेंटल एगोनी हो जाता था, वही मेंटल एगोनी के एक पहलू को यहाँ एड्रेस किया जा रहा, जो कि प्रति वर्ष आपके जब भी कार्ड इशू किए गए थे उसके एक साल के बाद आपको रिवैलिडेट कराना पड़ता था, यानी कि एनुअल रिन्यूअल कराना पड़ता था। उस C S D U R C में जाके उसके किसी एक खिड़की के पास, जो कि टॉयलेट साइड होगा या कहीं होगा, आपको ढूंढते ढूंढते मिलेगा। आप बिलिंग काउंटर में खड़े हैं, बिल नहीं हो रहा, बोल रहा कि रिवैलिडेशन चाहिए। तो इस तरह से कई मेंटल एगोनी हो रहे थे। तो हम समझ सकते हैं कि डिजिटल इंडिया हमें अब आत्मसम्मानित कर रहा है उस सुविधा के द्वारा। बेशक इस स्पर्श के आने से अनगिनत नुकसान हमें हो रहे हैं, लेकिन इस डिजिटल इंडिया में अब एक लाभ भी होने वाला, और वह लाभ है अब हमें इसकी रिवैलिडेशन, एनुअल रिवैलिडेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब वह रिवैलिडेशन क्यों हो रहा था? यही सुनिश्चित करने के लिए कि जो pensioner हैं वो जीवित हैं। अब यह सुनिश्चित तय हो जाएगा स्पर्श पेंशन से, यानी कि अगर उनका निर्बाध रूप से पेंशन आ रहा तो यह माना जाएगा कि वह सीएसडी होल्डर भी जीवित हैं और उनका निर्बाध रूप से फैसिलिटी इनेबल्ड रहेगा। और जैसे ही डिजीज हो जाते हैं पेंशन, खुद व खुद डिसेबल हो जाएंगे। ये बड़े लंबे समय से प्रक्रिया थी, कैंटीन के जो नियम थे ये सबको एनुअल कार्ड करना पड़ता था, जो कि आप कैंटीन में पूछेंगे तो आपको एक रूल दिखा देते थे, हम क्या करें। सी I am S का ये लेटर देख लीजिए 2006 का, उसमें पॉलिसी लेटर थे जो कि 28 सितंबर 2012 को रिवाइज भी किया गया था और उसके बाद यह 8 मार्च 2021 को भी अमेंड किया गया था कि आपको कंपल्सरली एवरी ईयर रिवैलिडेट किया गया करना है। लेकिन अब वो सबको सेट असाइड करके अब एक नया लेटर आज का यह जारी कर दिया गया है, जिसमें pcda sparsh को एक ऐसी व्यवस्था बनाना है, एक ऐसी मैकेनिज्म विकास करना है, उन्नत करना है जिसमें यह रिवैलिडेशन का चक्कर खत्म हो जाए। और भविष्य में देखेंगे कि लाइफ सर्टिफिकेट जो ECHS में भी अभी चल रहा है ड्रामा, ये सब भी वहीं से इंटरलिंक हो जाएंगे। तो हमें उम्मीद है कि कुछ ही समय के बाद आप यह लाभान्वित होंगे। और फर्स्ट जनवरी 2013 तक कयास ऐसी लगाई जा रही है कि pcda sparsh टीम इस चीज़ को भी इंटीग्रेट कर देगी। तब तक या फिर यूआरसी के लिए भी कुछ इंस्ट्रक्शन इन्होंने जारी किया है जिसमें यह कहा गया है कि जैसे ही मृत हो जाते हैं, डिजीज हो जाते हैं pensioner या फैमिली pensioner, यानी कि या डिफेंस pensioner हो, कोई भी कैटेगरी के हों, जैसे ही डिजीज हो जाते हैं उन्हें बताया जाए, समझाया जाए कि आप न्यू कार्ड के लिए अप्लाई कर दीजिए और कुछ दिन के बाद वह नया कार्ड आ भी जाता है, ऐसा पाया गया है। और जब तक नया कार्ड नहीं आता तब तक उस पुराने कार्ड का इस्तेमाल किया जाएगा। इस तरह से लोगों की परेशानी को ध्यान में रखा जा रहा है। पर अभी भी हमारे गवर्नमेंट को, हमारे सीएसडी इंस्टीट्यूशन को बहुत कुछ करना है, जिसमें मेरा सलाह तो यही होगा कि उन्हें एक कस्टमर की तरह सम्मान दिया जाए। एक समय था 75 इयर्स से पहले जब हम ब्रिटिशर्स के अंदर होते थे, उस समय की सेना, सेना और आज आजाद भारत की सेना, आजाद भारत को भी एक कस्टमर की तरह, एक स्टाफ की तरह, सम्मानित स्टाफ की तरह मानने की जरूरत है। आज वह कहीं न कहीं एटीट्यूड बदलना है, शासन की नहीं, एक सम्मानित। और जो भी एक सर्विसमैन खरीदारी करते हैं कैंटीन से, वह कैंटीन के लिए, उस डिपार्टमेंट के लिए, उस यूआरसी के लिए, उसके कंट्रोलिंग अथॉरिटी के लिए, उसके कमांड के लिए, उसके सर्विसेज के लिए कुछ ना कुछ मुनाफा भी ऐड कर रहे हैं। वही मुनाफा उनके वेलफेयर में भी काम आते हैं। तो कस्टमर को, एक कस्टमर का जो अधिकार है भारत सरकार की ओर से कोपरा के तहत भी उन्हें लाना चाहिए और भरपूर सम्मान मिलना चाहिए। कंप्लेन मैकेनिज्म, ग्रीवियंसेस भी होना चाहिए। और जब कभी भी यूआरसी के अंदर एक फौजी जाता है उसे सम्मान के दृष्टि से देखा जाए, ऐसा नहीं इधर लाइन लगा लो, इधर लगा लो, उधर आ गया, इधर आ गया, इधर। अपनी वाणी पर मेरा यही आग्रह है कि अच्छी वाणी सीएसडी के जो भी स्टाफ हैं उन फौजी मित्रों के साथ बिहेव करें, क्योंकि आज देखा जा रहा सीएसडी में बड़े ही आउटसोर्सिंग के स्टाफ होते हैं, बड़े छोटे से ही सैलरी में वो काम करते हैं, तो उनके साथ इतने हाई मोटिवेशन के साथ व्यवहार संभव नहीं हो पाता। वो पहले ही से कई तरह से फ्रस्ट्रेशन में रहते हैं, वो सारे फ्रस्ट्रेशन उन फौजियों पर उतार देते हैं। और चूंकि हम फौजी उन जुल्मों को सहते हुए अपने हमारी चमड़ी मोटी हो जाती है, इसलिए हमें बुरा भी नहीं लगता है। तो आज ज़रूरत है, अगर हमारे आत्मसम्मान को कहीं भी चोट लग रहा है उसे नज़रअंदाज नहीं करने का और वह इसे नोटिस करना, क्योंकि हमारे साथ सरकार भी खड़ी है, सरकार भी हमारे एक एक सुविधा को देने के लिए वो सारी तरह की मेंटल एगोनी जो है उसे धीरे धीरे खत्म किया जा रहा। जब हमारे साथ सरकार है, हम सरकार के साथ हैं, तो हम उसके साथ कदम कदम मिलाएंगे और भारतवर्ष को सुपर पावर बनाने में, डिजिटल इंडिया में हाथ बढ़ाने में, स्वयं को भी डिजिटल होने में और कैंटीन कार्ड से कनेक्शन हो जाएगा जब, तब यह एक तोहफा लेने में, इस सब में हमारा सहयोग सरकार का, उन व्यवस्था का सदैव साथ रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे साथ बने रहते हैं इसके लिए। और आपसे मैं विनम्र निवेदन करता हूं कि अभी तक अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्रिप्शन से हमारे चैनल को प्रगति और उन्नति का एक शुभ अवसर मिलता है। जब लाइक करते हैं तो यह मेरे लिए भी मोटिवेशन होता है। आप किसी भी प्रकार के सवाल पूछिए, मैं भरपूर जवाब देने का प्रयास करूंगा। आप अपने सगे संबंधियों के साथ भी यह वीडियो साझा कीजिए ताकि उन्हें भी पता लगे कि क्या-क्या लेटेस्ट अपडेट हो रही है। अब हमारे आत्मसम्मान को बनाए रखने के लिए, उसे बढ़ाने के लिए सरकार क्या-क्या मुहिम ले रही है। तो सभी स्पोर्ट्स pensioner को इस समस्या से जल्दी जल्दी से जल्दी उबर जाएं। इसी दिशा में हम भी काम कर रहे हैं और आप भी हमारा साथ दें, क्योंकि सरकार भी हमारे साथ है। बहुत बहुत धन्यवाद। हृदय की गहराइयों से आप अपने जीवन का बहुमूल्य समय हमारे साथ लगाते हैं। फिर मिलता हूं अगले वीडियो में।